नमस्ते, अभिवादन आपका InnocentInvestor के इस नए वीडियो में। दोस्तों ये वीडियो प्योरली इन्वेस्टर्स के लिए होने वाली है। कई लोगों की कंप्लेन आती है आप ट्रेडिंग की बात ज़्यादा करते हो, इन्वेस्टर्स की बात कम करते हो। तो यहाँ पर मैं इन्वेस्टर्स की बात करूँगा, उससे पहले कुछ बातें कह देना चाहता हूँ। INVESTOR की बात रोज़ नहीं की जाती है, ट्रेडिंग और ट्रेडर की बात रोज़ होती है। दूसरे एंगल से समझिएगा, एक फिल्म आप देखने जाते हो, बॉलीवुड हो या टॉलीवुड हो या हॉलीवुड हो, कोई भी फिल्म आप उठा करके देख लो, जी हाँ जानबूझ करके फिल्म बोल रहा हूँ, वहाँ पर क्या कहानी होती है कि पूरी मूवी में गुंडा राज चलता है, लेकिन हीरोगिरी अंत में चलती है। हीरोगिरी बीच बीच में कहीं दिख जाती है, बाकी अंत में अच्छे से दिखती है। मतलब पूरी मूवी में गुंडों का राज होता है, पूरी मूवीज़ में जा करके देखना, कोई भी मूवी जहाँ पर गुंडा हो, जहाँ पर विलन हो, जहाँ पर अटैक हुआ हो, वहाँ पर देखना कौन राज करता है पूरी मूवी में, लेकिन अंत में जीतता कौन है? हीरो। तो हीरोगिरी रोज दिखाने वाली चीज़ नहीं है, हीरो आप रोज नहीं बन सकते हो। रोज हीरो बनोगे नौटंकी के क्या कहें, नौटंकी बन के रह जाओगे। रोज हीरो बनने की ना कोशिश करनी चाहिए, ना आप बन सकते हो, ना हम लोग अफोर्ड कर सकते हैं हीरो बनना, ना हमें बनना चाहिए। I hope आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। इस वीडियो की भाषा जो है थोड़ी सी मैं गड़बड़ रख सकता हूँ, अगर कहीं कुछ हार्स भूल जाऊँ तो उसके लिए पहले से माफ़ी मांग ले रहा हूँ। बस इतना याद रखना, मैं सच में चाहता हूँ रिटेल INVESTOR यहाँ पर बाजार में आकर के पैसा बनाए, Innocent इन्वेस्टर्स का इस बाजार में पैसा बने, इसीलिए आप लोगों की मदद करने की पूरी कोशिश करता हूँ। अब कुछ चार्ट दिखाता हूँ, ठीक है। चार्ट एक्चुअली मैं बात करूँगा चार्ट पे, पहले थोड़ा सा प्राइस वगैरह देख लेते हैं। निफ्टी कहाँ खड़ी है, कहाँ से आई है। करंट मार्केट प्राइस निफ्टी का सोलह दो सौ पैंतालीस है। याद रखिएगा एक साल पहले पंद्रह दो सौ पैंतालीस था। यहाँ से नेट नेट अगर आप देखोगे एक हज़ार पॉइंट, ठीक है, एक हज़ार पॉइंट अप है निफ्टी। एक हज़ार पॉइंट को अगर आप परसेंटेज टर्म्स में करोगे तो I think छः सात परसेंट अप्रॉक्सीमेटली इतना ही होगा। यानी कि निफ्टी पिछले वन ईयर में छः सात परसेंट का रिटर्न दी है, ऑलमोस्ट पब्लिक प्रोविडेंट फंड के आसपास, ठीक है। चलिए इसको आप दूसरे एंगल से भी देख सकते हो। वो एंगल कौन सा है? बिल्कुल सेफ्टी का और रिस्क का, ठीक है, जाने दीजिए। यहाँ पर आपने रिस्क लिया, उसके बाद आपको छः सात परसेंट का रिटर्न मिला एक साल में, वहाँ पर बिना रिस्क के मिलता है। लेकिन इसी बीच आपको अपॉर्चुनिटी क्या मिली? अपॉर्चुनिटी मिली बावन वीक हाई की, जो कि अगर आप देखोगे तो यहाँ से ऑलमोस्ट तीन हज़ार पॉइंट ऊपर था। अब तीन हज़ार पॉइंट ऊपर का मतलब क्या है? ऑलमोस्ट बाईस पच्चीस परसेंट का रिटर्न, ठीक है। तो आपको ये भी अपॉर्चुनिटी मिली थी और रिस्क लेने का यही फायदा था कि आप वहां पर भी चाहते तो एग्जिट कर लेते, आपके पास वॉलेंटरी डिसीजन लेने का मतलब आप कुछ भी कर सकते थे वहां पर, आपका मन होता तो आप कर लेते एग्जिट। I hope आप समझ गए, ठीक। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी की भी लगभग लगभग कहानी वही है, उनचालीस हज़ार पे अभी खड़ी है निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, और जो हाई था एक साल पहले का वो था पैंतीस हज़ार, ठीक है। और बैंक निफ्टी जब आप देखोगे तो लगभग सिनारियो यही बन करके आएगा। निफ्टी हंड्रेड आप देख लीजिए, टू हंड्रेड देख लीजिए। मैं एक इंडेक्स देखना चाहता हूँ निफ्टी फाइव हंड्रेड, क्योंकि यहाँ पर टॉप पाँच सौ स्टॉक्स आ जाते हैं। ये खड़ी है चौदह हज़ार पे, ठीक है। निफ्टी फाइव हंड्रेड कहाँ थी एक साल पहले? लगभग लगभग तेरह हज़ार पे, ठीक है, वही कहानी है।
लगभग लगभग हज़ार पॉइंट देख रहे हैं ना, देख रहे हैं रिटर्न, देख रहे हैं रिटर्न यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर छोटे स्टॉक्स भी हैं, मिड कैप स्टॉक्स भी हैं। आई होप मैं जो आपको समझाना चाहता हूँ वो आप समझ गए होंगे कि निफ्टी ने जो परफॉर्मेंस दिखाई है सात आठ परसेंट की दी है। लेकिन अगर आपके पास कोई कॉमन सेंस होता, अगर आपके पास कोई पहले से नॉलेज होती तो आपके पास बेटर चांसेस थे एग्जिट के, चाहे सोलह हज़ार पे एग्जिट होता निफ्टी 500 का, चाहे अठारह हज़ार साढ़े अठारह हज़ार पे एग्जिट होता निफ्टी 50 का। ठीक है, अब ये बात हो गई इंडेक्स की। इंडेक्स अगर ऐसा किया है तो इंडेक्स से ही स्टॉक्स आते हैं, स्टॉक्स की और बुरी कंडीशन होगी। मैं ये आपको समझाऊंगा अपना एक एग्जांपल दे करके, और जो लोग मुझे फॉलो करते हैं, रेगुलरली फॉलो करते हैं, उन्हें ज़रूर पता होगा GRASIM STOCK के बारे में। मैं जस्ट वही देख रहा था परफॉर्मेंस। ठीक है, अब आपको बताता हूँ अपनी परफॉर्मेंस। यहाँ पर मैंने हुपिंग, जो मैंने यहाँ पर फ्रेश पोजीशन बनाई थी, उसकी वीडियो भी अवेलेबल है चैनल पर, जा करके देखना। 2021 का वो परफेक्ट गिफ्ट था आपके लिए भी, एक्चुअली मेरे लिए था, क्योंकि हम लोग रिसर्च करते हैं, चीज़ों को एनालाइज करते हैं, उसके बाद पोजीशन बनाते हैं। 93% का, 93 पॉइंट समथिंग परसेंटेज का रिटर्न एंजॉय करने के बाद ऑलमोस्ट 45-46% के आसपास खड़े हैं। ठीक, ऑलमोस्ट आधा हो गया रिटर्न। ठीक, स्टॉक नहीं आधा हो गया, याद रखिएगा हमारा रिटर्न आधा हो गया, क्योंकि अगर आपने कोई, कोई स्टॉक हज़ार पे खरीदा और वो 1900 चला गया, ठीक है, तो आपको 90% का रिटर्न मिल गया। लेकिन अगर वो 1500 आ गया, ठीक है, तो आपका रिटर्न घट करके 50% हो जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे मैं जो समझाना चाहता हूँ। ठीक, आगे बढ़ते हैं। हैवी पोजीशन मैंने यहाँ पर बनाई थी क्योंकि जो न्यूज़ आई थी वो फेवरेबल थी, इनके प्राइस मल्टीपल्स में वो न्यूज़ धमाका कर सकती थी और उसने किया भी। ठीक है, अब जो मेरी हैवी पोजीशन थी उसको मैं चाहता तो ऊपर के लेवल पे बुक भी कर लेता, लेकिन मैं हमेशा आपसे कहता हूँ INVESTING का रूल है कि लूजर्स को बाहर निकालो गेम से, उनको ऐड मत करो। लेकिन जो गेनर्स हैं उनको आप पिरामिडिंग के ज़रिए, मेरे लिए बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है पिरामिडिंग, मतलब लक की मैं बात कर रहा हूँ, पिरामिडिंग मेरे लिए नहीं अच्छी है, लेकिन कुछ लोगों के लिए पिरामिडिंग कमाल का काम करती है। लेकिन कम से कम अपनी पोजीशन पे आपको बरकरार रहना चाहिए, ये तो मैं ज़रूर समझता हूँ। अगर आपने एक अच्छी क्वालिटी का स्टॉक पकड़ लिया है, वो आपको रिटर्न दे रहा है, तो वहाँ पर पेट मत दर्द करवाओ अपना, एग्जिट करने के बारे में जल्दी मत सोचो। अब इसका दुष्परिणाम क्या है, वही जो GRASIM ने मेरे साथ किया, एक भी शेयर मैं बेच नहीं पाया। हाँ, ट्रेडिंग और INVESTING को अलग-अलग मैं करके देख रहा हूँ। ट्रेडिंग के लिहाज से मैंने यहाँ पर कई बार प्रॉफिट बुक किया है, कई बार अपॉर्चुनिटी ये स्टॉक देता रहा है, तो उसका मैंने फ़ायदा उठाया है। लेकिन INVESTING की बात कर रहा हूँ, तिरानवे परसेंट का रिटर्न एंजॉय करने के बाद अगर आप लेस देन फिफ्टी परसेंट पे आ गए हो तो मतलब आप एक एंगल से ये कह सकते हो, है सर आकर के ज्ञान देते हो, आपको खुद नहीं पता था, आप एग्जिट नहीं कर पाए तो नहीं कर पाया यार। This is bitter truth of stock market. मुझे नहीं पता था रसिया यूक्रेन में क्या हो जाएगा, मुझे नहीं पता था क्रूड के प्राइजेस से ये स्टॉक अब तगड़े से लिंक हो चुका है।
आपको बता दूं, अल्ट्राटेक सीमेंट के बारे में जानते हो? जरा चेक कर लेना। तेरा मेरा रिश्ता क्या, ये रिश्ता क्या कहलाता है, ग्रासिम का अल्ट्राटेक सीमेंट से क्या रिश्ता है, जरा कोई चेक करके मुझे बताएगा, बताना। लेकिन ये स्टॉक अब क्रूड से तगड़े से लिंक हो गया था, ये कहानी मुझे पता थी, लेकिन ये नहीं पता था जो हो जाएगा। उस कारण मुझे डेंट झेलना पड़ रहा है। अभी फ्रेश डेंट झेलना पड़ा, ऊपर के लेवल से इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी आई, पिछली बार भी आई थी, लेकिन फिर ये स्टॉक तेजी से भागता है। तो मैंने अभी तक इसमें INVESTING के लिहाज से एक भी शेयर बेचे नहीं है और ना ही बेचूंगा। ठीक, हो सकता है ये मेरा सारा रिटर्न खा जाए, कोई बात नहीं, जिसने दिया उसी को हक है लेने का, ठीक है, हक तो उसी का है। लेकिन कुछ लोग तो ऐसे धुरंधर स्टॉक्स होते हैं, ठीक है, लोग मैंने कह दिया, एक्चुअली स्टॉक्स की मैं बात कर रहा था कि उनको जहाँ से ले लो वहीं से वो सर घुसा लेते हैं ज़मीन के अंदर कि मुझे नीचे ही जाना है। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, मैं उनका एग्जाम्पल कभी और दूंगा। लेकिन अब इन्वेस्टर्स के नाम पे कलंक मत बनिए। और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, आप में से बहुत सारे लोग ये जब कहते हो, ये करते हो, तो मुझे बुरा फील होता है यार, बुरा फील होता है। क्या कहते हो, मैं आपको कहानी समझाता हूँ। अभी मैंने जो आपको दिखाया सात आठ परसेंट का रिटर्न, हज़ार पॉइंट निफ्टी ऊपर है, हज़ार पॉइंट के आसपास निफ्टी फाइव हंड्रेड ऊपर है। तो आपने वहाँ से कहानी समझी कि एक साल का हमको रिटर्न मिला छः सात आठ परसेंट, जो भी अकॉर्डिंगली आप के साथ ये चीज़ें होंगी, डायनेमिकली चेंज जो होता है डेटा, डायनेमिकली चेंज होता है डेटा सबके लिए। किसी की बाइंग पोजीशन सोलह तीन सौ पे होगी, किसी की सोलह चार सौ पे। अगर फ्रेश फ्रेश मैं बात कर रहा हूँ कि आपने मार्च की शुरुआत में ही बाइंग करी होगी और अभी मार्च की शुरुआत में आप खड़े हो तो ठीक है। अब जो मैं कहानी आपको समझाना चाहता हूँ उसको बहुत ध्यान से समझिएगा। मुझसे कई लोगों ने कई सारे स्टॉक्स पे सलाह मांगी कि सर हम इसको बाई कर लें, तो मैं हमेशा बोला करता था कैश इज किंग, कैश पे ऐश करो बेटा, कैश पे ऐश करो, कैश पे ऐश करो सर जी, कैश पे ऐश करो चाचा जी, ताऊ जी, सबको बोला, बहुत अच्छे से समझा समझा के बोला। इवन जब जब गोल्ड में गिरावट आई पिछले दौरान, पिछले समय के दौरान, एक साल के दौरान, तब तब मैंने आपको वीडियो बना करके दिया कि अगर आपके पास एक्सेस कैश है, लिक्विड फंड के अलावा आप गोल्ड में, गोल्ड बीज में इन्वेस्ट कर सकते हो, ठहरे रहो, संभले रहो। और मुझे सुनना पड़ा है, इसीलिए आपसे आकर के शिकायत भी कर रहा हूँ, क्योंकि आपको अपना समझता हूँ। जो भी लोगों ने मुझसे ये कहा कि सर मैंने आपसे पूछा था अठारह सौ पे कोई स्टॉक, ठीक है, अठारह सौ पे कोई स्टॉक पूछा था, आज वो दो हज़ार एक सौ पे खड़ा है, आपके कारण मुझे तीन सौ का लॉस हुआ, ठीक है, आपने मना कर दिया लेने से और मुझे लॉस हो रहा है। मेरे पास कोई जवाब नहीं होता यार, क्योंकि लिक्विड फंड में अठारह सौ, अठारह सौ आपका अठारह सौ पचास भी नहीं जाने वाला, और वो बंदा बता रहा कि इक्कीस सौ चला गया क्योंकि मैंने, और सच में लोग ऐसे स्टॉक्स भेजते थे और बहुत नंबर है इन लोगों का, बहुत। तो मैं कुछ नहीं कह सकता उस वक्त, उस वक्त मैं केवल आपको आकर समझा सकता हूँ कि बाजार में ये कहानी भी होती है कि आपको वेट करने का बहुत बड़ा फल मिल जाता है जिसने एक साल वेट किया। अब मैं आपसे कह सकता हूँ ना, स्टॉक स्पेसिफिक तो हमेशा मैं रहने की बात करता हूँ, लेकिन अब तो आपके पास ढेर सारी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं। अठारह सौ वाला मोस्ट प्रोबेबली अब सत्रह सौ या सोलह सौ में भी मिल रहा होगा, तो सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ, ये मुझसे मत कहो, लेकिन खुद को ज़रूर ये पीठ थपथपा देना जो लोगों ने इंतज़ार किया, जिनको ये सच में पता था कैसे ही किंग होता है, अपनी पीठ थपथपा लेना कि देखो यार सिर्फ वेट करने से आपको क्या मिल गया। वेट दो एंगल से होता है, एक अच्छा रेट मिल जाता है वेट करने का फ़ायदा सबसे बड़ा, दूसरा वेट करने का फ़ायदा ये एक बहुत अच्छा रिटर्न मिल जाता है। और दोनों ही केसेस में अपॉर्चुनिटी आपके पास होती है पकड़ने की, चाहे प्रॉफिट हो या सही रेट। अब आप समझ गए। अब इससे पहले वाली वीडियो में मैंने गोल्ड वाला एग्जाम्पल लिया था कि आप मान लेता हूँ पाँच किलो सोना पहन के चल रहे हो और सोने का दाम में दस परसेंट का क्रैश आ गया। अब आप आ, मतलब जाकर के पुलिस में कंप्लेन लिखवाओगे कि मेरा सोना चोरी हो गया, मेरे सोने का दाम कहाँ चला गया, मुझे नुकसान हो गया, भयंकर नुकसान हो गया, जा करके करोगे क्या पुलिस में कंप्लेन? नहीं, क्योंकि आपका पाँच किलो का सोना अभी भी आपके लिए पाँच किलो ही है। यही मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि जो भी स्टॉक आपने खरीद के रखा है अपने पोर्टफोलियो में, लेट से कि आपने सौ स्टॉक खरीदा है, उसकी मार्केट वैल्यू अप्रिसिएट या डिप्रिसिएट होती है, स्टॉक नहीं ऊपर नीचे चला जाएगा आपका। इवन कुछ कंपनियां बोनस आपको दे देती हैं, बोनस आपको दे देती हैं, स्टॉक एक्स्ट्रा हो जाते हैं, वहाँ पर आपको एंजॉय करना चाहिए, लेकिन वो कहानी अलग लेवल पे चली जाएगी। दूसरे एंगल से समझिएगा केवल इस तरीके से कि भाई साहब आपका स्टॉक कहीं नहीं जा रहा है, अगर आपको अपनी कंपनी पे भरोसा है तो ब्रेक इवन पॉइंट को समझो कि बिजनेस में ब्रेक इवन पॉइंट होता है, इसीलिए इक्विटी इन्वेस्टमेंट तीन से पाँच साल की होती है, तो उसको समझ करके आगे बढ़ो। ठीक, अब होल्ड इज गोल्ड की जब बात आती है ना, होल्ड इज गोल्ड, जैसे कि मैंने कहा कि जो आपकी करंट पोजीशन है उस पर होल्ड करो। इसका मतलब क्या है कि आपके पास अगर कैश है होल्ड करो, क्योंकि हर वक्त कैश मार्केट में डाल देने का समय नहीं होता है। हाँ, ट्रेडिंग का हर वक्त समय होता है, बट कैश पे ऐश करने का टाइम कभी-कभी आता है, कभी-कभी आता है। और हिंट है, बहुत सारे स्टॉक्स में अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है। अब आप कहोगे कि जब आप ग्रासिम में सही तरीके से चीज़ों को नहीं मैनेज कर पाए तो अभी आप किस एंगल से ज्ञान देने आए हो? एंगल वही है बिजनेस वाला, स्टोरी पे INVESTING होती है, प्राइस पे नहीं। आप अपने स्टॉक्स को संभाल कर रखो, कल अगर आपकी कंपनी अच्छी है ना, वही स्टॉक आपको हीरे जैसा नजर आएगा। ठीक है, आईटीसी वाली वीडियो जा करके देखना, आईटीसी वाली काफ़ी पहले मैंने डाली, एक महीने सवा महीने हो गए। बहुत सारे लोग आईटीसी को ट्रोल किया करते थे, मैंने उस वक्त वीडियो डंके की चोट पर डाली थी और कुछ बातें आपसे शेयर की थी। क्या कहा था कि जो उसने करके दिखाया ना उस स्टॉक ने, वो बहुत सारे स्टॉक्स की औकात ही नहीं है भाई, नहीं है, वो उस लीग में आएंगे ही नहीं कभी। ठीक, और वो जो आज, जैसे आज वो ढाई तीन परसेंट ऊपर था, जो बंदा बहुत पहले आईटीसी खरीदा होगा उसके लिए वो बहुत बड़ा रिटर्न है। इस एंगल से सोचना चालू करो मार्केट में, तब आप एक सच्चे INVESTOR कहलाओगे, तब आप एक सच्चे INVESTOR के रूप में बाजार में पार्टिसिपेट कर पाओगे, तभी आपको सच्चे INVESTOR का सुख मिलेगा। याद रखिएगा, एक INVESTOR अपनी कंपनी के एक्स्ट्रा शेयर्स रखने की अपॉर्चुनिटी जब पाएगा वो खुश होगा। इस पर एक जोक भी चलता है कि कुछ लोग एवरेज करते करते ये सोचते हैं कहीं मैं कंपनी का मालिक ना बन जाऊं। एक बुक में मैंने ये बात पढ़ी थी बहुत पहले, वहाँ पर ये बात लिखी हुई थी कि हाँ, जिस तरीके से हम लोगों की एवरेज करने की मेंटालिटी होती है, अगर ऐसे ही चीज़ें हमारे फेवर में जाती रही और हमारे पास कैश अवेलेबल हो तो हम कंपनी के प्रमोटर बनने में कोई कसर छोड़ेंगे नहीं। वहाँ पर भी बात अवेलेबिलिटी ऑफ कैश की हुई थी और वही मैं आपसे अभी भी कहूँगा कि कैश जब तक आपके हाथ में है, यू आर द किंग. अब जाते जाते कुछ बातें कहूँगा। पहले तो अगर वीडियो पसंद आया करे तो लाइक किया करो, बस और कुछ नहीं मांगता। बाकी एज एन INNOCENT INVESTOR पहली जिम्मेदारी है आपको खुद लिटरेट होने की। अगर आप चीज़ों को समझ गए हो, सीख गए हो, तो कम से कम दो चार लोगों को ज़रूर ज्ञान दो जिससे वो बाज़ार को अलग एंगल और अलग डायमेंशन से देख सकें। अगर हम इसी चक्कर में फंसे रह गए कि निफ्टी पच्चीस परसेंट ऊपर भाग गई और मैंने स्टॉक नहीं खरीदा, फोमो हो गया, तो फोमो का कोई इलाज नहीं है। फोमो का इलाज यही है कि हम गलत समय पे गलत स्टॉक में भी फंस जाएंगे, ठीक है, क्योंकि जब बाज़ार में सब कुछ भागता है तो घटिया दो कौड़ी के स्टॉक्स भी दौड़ने लगते हैं, वहाँ पर हम खुद को फंसा लेते हैं। ये नहीं करना है। गलती सबसे होती है, लॉस सबका होता है, गला सबका सूखता है वाला ऐड आपने देखा है ना, तो भाई वही हाल यहाँ पर भी है। इंडेक्स से ही हम स्टॉक ढूंढ करके लाते हैं, वो स्टॉक गिरते हैं। अब GRASIM में मेरी बड़ी पोजीशन है, उसके बावजूद भी मैंने पोजीशन एग्जिट नहीं की और अभी भी मैंने आपसे यही बात कही कि नो मैटर कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, मैं नहीं एग्जिट करूंगा, क्योंकि मुझे स्टॉक पे भरोसा है, जो वहाँ पर बिजनेस मॉडल में शिफ्ट हो रहा है उस पर भरोसा है, इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे भरोसा है, तो मैं क्यों एग्जिट करूं, मेरे पास शेयर्स तो उतने ही रहेंगे ना। तो यही आपसे भी मैं कहूँगा, अगर आपने एक अच्छा स्टॉक चूज़ किया है या दस इस अच्छे स्टॉक, बीस पच्चीस पचास अच्छे स्टॉक आपने चूज़ कर लिए हैं, तो आपका कन्विक्शन किसी पे ज़्यादा किसी पे कम होगा, उस हिसाब से आप वहाँ पर एलोकेशन करोगे। और फिर होल्ड इज़ गोल्ड, याद रखना, होल्ड इज़ गोल्ड, चाहे कैश है अभी उसको होल्ड करो, ठीक है। कैश कब होल्ड किया जाता है? जब अपॉर्चुनिटी कम हो या ना हो। और फिर कैश का सदुपयोग करना, ये क्या होता है? ये कला होती है, उसको थोड़ा-थोड़ा करके सीखते रहिए। मैं भी सीखने की कोशिश कर रहा हूँ, सीख के आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। बस जाते जाते यही कहूँगा, INVESTOR के नाम पे कलंक मत बनिए, क्योंकि अगर 99% ट्रेडर्स लूज़ कर रहे हैं तो आपको क्या लगता है इन्वेस्टर्स का नंबर बहुत अच्छा है, सारे इन्वेस्टर्स पैसा बना रहे हैं? आपको सच में लगता है? सच में लगता है? सोच करके देखिएगा, नहीं बनता, और बहुत लोगों का नहीं बनता। बहुत लोग तो जला करके जाते हैं और बुरी तरीके जलाते हैं। जाते जाते वॉरेन बफे साहब का एक कोट है, आप सबने सुना होगा कि जिसको जल्दी पैसा चाहिए होता है, जो क्विक मनी चाहते हैं, जो ओवरनाइट मनी, जो ओवरनाइट वेल्थ बनाना चाहते हैं, उनको स्टॉक मार्केट अट्रैक्ट करती है, लेकिन देती पैसा उसी को है, वेल्थ उसी का बनाती है जो पेशेंस दिखाता है, जो चीज़ों को, जो स्टॉक्स को सही टाइम ड्यूरेशन के लिए होल्ड करता है। जाकर के कोट भी पढ़ लेना। शेन वॉर्न साहब हमारे बीच नहीं रहे, हाँ, काफ़ी अच्छा खेल दिखाते थे वो। मैंने एक अपनी छोटी सी स्टोरी शेयर की है, मैं क्या सोचता था, मेरे साथ क्या होता था।
कम्युनिटी पोस्ट में। अगर आपका मन हो तो जा करके आप भी रिप्लाई देना, आप क्या सोचते थे उन भाई साहब के बारे में। बाकी अभी आपसे विदा ले रहे हैं, जल्दी मिलेंगे ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। वीडियो पसंद आई तो लाइक करके जाना। नमस्कार।